शहर में युवक का अपहरण कर हत्या करने के बाद शव पार्वती नदी में फेंकने के मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिन्हें गुरुवार को कोर्ट में पेश किया जाएगा। पुलिस आरोपियों से घटना में प्रयुक्त वाहन व कारणों के बारे में पूछताछ कर रही है। एसपी राजकुमार चौधरी ने बताया कि नयापुरा निवासी जाकिर हुसैन ने 20 अगस्त को रिपोर्ट दी थी, जिसमें बताया कि उसका बेटा शाकिर सूरमा बारह कोतवाली में दर्ज एक मामले में फरार है। उसे सरेंडर कराने के लिए उन्होंने 18 अगस्त को शाम को साढ़े छह बजे घर पर बुलाया था। वह समर्पण करने से पहले घर पर चाय पीने के लिए रुका था। कुछ ही देर में ईलू, अमजद, बिट्टू घर पर आए और जरूरी काम का बोलकर शाकिर को अपने साथ ले गए। इसके बाद शाकिर का फोन बंद आ रहा है। तीनों नामजद युवकों पर अपहरण कर ले जाने और बेटे के साथ अप्रिय घटना करने का शक भी जताया। 22 अगस्त को इटावा के मरजाना गांव के पास पार्वती नदी में एक युवक का शव मिला था। फरियादी और परिजनों ने इटावा पहुंचकर कपड़ों व शरीर पर चोट के निशान से मृतक की शिनाख्त की। बारां के नयापुरा निवासी शाकिर हुसैन के रूप में की। इस पर प्रकरण में हत्या की धारा जोड़ दी। वारदात के खुलासे के लिए तीन टीम गठित की गई। अनुसंधान कर आरोपी नयापुरा बारह निवासी अमजद अली पुत्र मोहम्मद हनीफ, नयापुरा बारह हाल कोटा निवासी शाहरुख अली उर्फ इल्लू पुत्र अशरफ अली, इरफान मंसूरी उर्फ मिट्टू पुत्र अब्दुल रऊफ मंसूरी, इंसाफ अली पुत्र शाबिर हुसैन को देवली से गिरफ्तार किया है। पूछताछ में आरोपियों ने वारदात को अंजाम देने की बात स्वीकार कर ली है।